मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू ज़िंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को कुछ मिलता ही नहीं यहाँ, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है चौदह सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से जरूर देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको मंथली और वीकली इसके साथ साथ बहुत सारे नोट्स भी प्रोवाइड कराता हूँ। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा पे बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें दोस्तों, ताकि आपको डेली इसी तरह मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहें। यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ उत्साह बढ़ाने के लिए एक लाइक ज़रूर करें। आज टारगेट रखते हैं सोलह हज़ार लाइक्स का। साथ ही इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, सपोर्ट और अपने दोस्तों की हेल्प करने के लिए। ठीक है, जितने स्टडी ग्रुप है। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सैमसंग ने दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल अनुभव केंद्र किस शहर में खोला है? तो अभी हाल ही में सैमसंग ने दुनिया का यानी वर्ल्ड का सबसे बड़ा मोबाइल अनुभव केंद्र बेंगलुरु में खोल-, खोला है। ठीक है, आपको बता दें कि सैमसंग ने दोस्तों जुलाई 2018 में नोएडा में दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल फ़ोन विनिर्माण फैक्ट्री लॉन्च करने के बाद अब कर्नाटक के बेंगलुरु में अपना सबसे बड़ा अनुभव केंद्र खोला है। ठीक है, तो यहाँ पे एक फैक्ट आपको ये भी याद रखना है कि जुलाई में जो है तो दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल फ़ोन विनिर्माण फैक्ट्री कहाँ पे लॉन्च किया था? नोएडा में। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि शहर के सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में लगभग तैंतीस हज़ार वर्ग फीट की प्रतिष्ठित इमारत, इमारत ओपेरा हाउस को सैमसंग के मोबाइल उपकरणों और अन्य उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक उत्पादों को प्रदर्शित करने के लिए एक नया रूप दिया गया है। इसके अलावा इसमें फ़ोन के लिए एक सेवा केंद्र है और कई हाई स्पीड सार्वजनिक वाईफाई से लैस है। एक ग्राहक फोर डी स्क्वायर चेयर या वाई प्लस पल्सर फोर डी कुर्सी जैसे वी आर अनुभव का आनंद लेने के लिए सक्षम होगा। ठीक है, यहाँ पे बात करें सैमसंग की, तो सैमसंग कंपनी के जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो है सियोल, दक्षिण कोरिया में। ठीक है, साउथ कोरिया सियोल में है। इसके संस्थापक कौन थे? सैमसंग कंपनी के संस्थापक थे दोस्तों ली ब्यूंग चुल। ठीक है, ली ब्यूंग चुल इसके संस्थापक थे, फाउंडर थे। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, अक्सर बैंकिंग और अन्य एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पे बात बेंगलुरु को हो रही है तो बेंगलुरु से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पता होने चाहिए जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। हालांकि मैं बेंगलुरु से रिलेटेड आपको कई बार चीज़ें बता चुका हूँ, फिर भी एक बार आपको रिवी-, रिवीजन रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल स्टोर हो जाएँ, बिल्कुल याद हो जाएँ। ठीक है, तो बेंगलुरु कर्नाटका की राजधानी है और कर्नाटक के जो वर्तमान सीएम है एच डी कुमार स्वामी, गवर्नर हैं वाजुभाई वाला।
कर्नाटक में जो दो राष्ट्रीय उद्यान है वो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। नागर होल राष्ट्रीय उद्यान, नागर होल नेशनल पार्क कर्नाटक में, और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? कर्नाटक में ही। और बेंगलुरु को अंतरिक्ष का शहर भी कहते हैं, मलय का देश भी कहते हैं कर्नाटक को। साथ ही silicon valley of India Karnataka की राजधानी बेंगलुरु को कहते हैं, ठीक है। सबसे ऊंचा जो झरना है भारत का वो है जोग या गरसोप्पा जिसे कहते हैं, कर्नाटक में स्थित है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, यक्षगान कहाँ का लोक नृत्य है? यक्षगान किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये है कर्नाटका का, ठीक है। तो सैमसंग ने दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल अनुभव केंद्र किस सिटी में खोला है, किस शहर में? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बेंगलुरु में, ठीक है। बात करें यहाँ पे चेन्नई की, तो चेन्नई तमिलनाडु की कैपिटल है और चेन्नई में सबसे बड़ा समुद्र तट जो है मरीना बीच चेन्नई का स्थित है, ठीक है। सीएम है के पलानीस्वामी, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। तो ये थे दोस्तों पहले क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपके लिए एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, साथ ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें दोस्तों, ठीक है। चलिए, और दोस्तों एल बुक पब्लिशर द्वारा ग्रुप डी एग्जाम के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक जो है तो तैयार की गई पीडीएफ फाइल से। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, मात्र तीस रुपये की बुक है, आप परचेस कर सकते हैं। रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम सत्रह सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो रिवीजन करना बहुत बेहद ज़रूरी है, तो ये बुक रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशल तैयार की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सुषमा स्वराज किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर रवाना हुई हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रूस। आपको बता दें कि विदेश मंत्री सुषमा स्वराज दो दिवसीय यात्रा के लिए मास्को रवाना हो गई हैं और इस यात्रा के दौरान तकनीकी और आर्थिक सहयोग पर तेईसवें भारत रूस अंतर सरकारी आयोग की बैठक में भाग लेंगी। इसके अलावा सुषमा स्वराज और रूसी संघ के जो उप प्रधानमंत्री हैं यूरी बोरिसोव द्वारा इसकी सह अध्यक्षता की जाएगी। और I R I G C tech एक स्थायी निकाय है जो सालाना निवेश, द्विपक्षीय व्यापार और विज्ञान और प्रौद्योगिकी, संस्कृत और आपसी हित के अन्य मुद्दों के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग की चल रही गतिविधियों को पूर्ण और समीक्षा करता है। अब ये I R I G C T E C क्या है? इसका फुल फॉर्म है दोस्तों India Russia inter governmental commission on technical and economic cooperation, ठीक है। क्या है full form? India Russia inter governmental commission on technical and economic cooperation, ठीक है। यहाँ पे बात करें रूस की, तो रूस की राजधानी है मास्को और करेंसी है रूबल, राष्ट्रपति है प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। दोस्तों I R I G C T E C की लास्ट जो बैठक हुई थी वो थी दिसंबर 2017 में दिल्ली में हुई थी, ठीक है। इसके अलावा रूस से रिलेटेड आपको मैं फैक्ट बता चुका हूँ, एक बार फिर से रिवीजन कर देता हूँ। कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित प्रक्षेपित करने वाला पहला देश कौन सा था? तो आर्टिफिशियल उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला देश था, प्रथम देश था रूस। और अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम जो महिला थी वो थी वेलेंटीना तेरेस्कोवा, जो कि रूस से ही थी। और आप सबको पता है कि रूस क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस, और सबसे बड़ी जो झील है वो भी रूस में स्थित है, कैस्पियन सागर, ठीक है।
और यहाँ पे बता दें कि रूस की जो राजधानी है मॉस्को, वो मॉस्कोवा नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। और आपको बता चुका हूँ राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है। और बैकाल झील दोस्तों रूस में स्थित है, विश्व की सबसे गहरी झील है, ठीक है, बैकाल झील। तो हाल ही में सुषमा स्वराज किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर रवाना हुई है? रूस, मॉस्को में, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारत, ईरान, अफगानिस्तान ने सहयोग मजबूत करने के लिए त्रिपक्षीय बैठक कहाँ आयोजित की है? जिसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है अफगानिस्तान, काबुल में। आपको बता दें भारत, ईरान और अफगानिस्तान ने काबुल अफगानिस्तान में अपनी पहली त्रिपक्षीय बैठक आयोजित की है, जिसके दौरान चाबहार बंदरगाह परियोजना के कार्य कार्यान्वयन और आतंकवादी विरोधी सहयोग को गहरा बनाने के तरीकों सहित कई अन्य मुद्दों पर चर्चा की गई है, ठीक है। इसके अलावा भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व जो है विदेश सचिव विजय केशव गोखले ने किया, जबकि ईरानी दल की अध्यक्षता उप विदेश मंत्री अब्बास अरागची ने की है। इसके अलावा अफगान के उप विदेश मंत्री हेमत खलील करजई ने बैठक की अध्यक्षता की है, ठीक है। और यहाँ पे बात करें ईरान की तो कैपिटल है तेहरान और करेंसी है ईरानी रियाल, ठीक है। और अफगानिस्तान की बात करें दोस्तों, अफगानिस्तान की कैपिटल है काबुल, करेंसी है अफगान अफगानी, ठीक है। तो भारत और ईरान अफगानिस्तान ने सहयोग मजबूत करने के लिए त्रिपक्षीय बैठक कहाँ आयोजित की है? अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल में। और इसमें भारत की तरफ से जो नेतृत्व किया था प्रतिनिधिमंडल का विदेश सचिव जो है विजय केशव गोखले जी, जबकि ईरानी दल की अध्यक्षता की थी उप विदेश मंत्री वहाँ के अब्बास अरागची ने और अफगान के उप विदेश मंत्री हेम्मत खलील करजई ने, ठीक है। और ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान और करेंसी है ईरानी रियाल। तो ये फैक्ट आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सरकार ने 2021-22 तक रेलवे के लिए कितने परसेंट विद्युतीकरण को मंजूरी दी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हंड्रेड परसेंट। आपको बता दें केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2021-22 तक भारतीय रेलवे को पूर्ण विद्युतीकरण के लिए एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है और यह आयातित जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को कम और राष्ट्रीय वाहक के लिए राजस्व की बचत करेगा। इस कदम से सरकार के बारह हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए खर्च होंगे और यह घोषणा जो भारत के रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल जी ने की है। इसके अलावा दोस्तों विस्तृत रोज मार्गों के विस्तृत गेज मार्गों के पूर्ण विद्युतीकरण के सुरक्षा क्षमता और गति पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा। और भारतीय रेलवे सड़सठ हज़ार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर ट्रैक और बाईस हज़ार पाँच सौ पाँच ट्रेनों के साथ दुनिया के सबसे बड़े रेल नेटवर्कों में से एक है, जिसमें हर दिन लगभग 22.24 मिलियन यात्री यात्रा करते हैं और three three point zero four million ton माल की ढुलाई होती है। वर्तमान में जो भारत के रेलवे कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो है पीयूष गोयल जी, ठीक है। तो सरकार ने 2021-22 तक रेलवे के लिए कितने परसेंट कितने प्रतिशत विद्युतीकरण को मंजूरी दी है? हंड्रेड परसेंट तक जो है तो मंजूरी मिल गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह सितंबर 2018 को किस भारतीय राज्य से नेपाल के लिए अपनी पहली बस सेवा शुरू की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बिहार। आपको बता दें कि बोध गया से काठमांडू के लिए, पटना से जनकपुर के लिए बस सेवा का शुभारंभ 11 सितंबर को हुआ है। और जो यहाँ के सीएम है नीतीश कुमार जी ने हरी झंडी दिखाकर मुख्यमंत्री सचिवालय के समीप से चार बसों को रवाना किया है। इसके अलावा भारत सरकार और नेपाल सरकार की सहमति मिलने के बाद बिहार राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। ठीक है, तो 11 सितंबर 2018 को किस भारतीय राज्य से नेपाल के लिए अपनी पहली बस सेवा शुरू की है? बिहार से शुरू की है। बिहार के जो सीएम है नीतीश कुमार जी हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत इंग्लैंड टेस्ट सीरीज 2018 में किसे मैन ऑफ द सीरीज घोषित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। आपको बता दें 11 सितंबर 2018 को इंग्लैंड ने ओवल में खेले गए पाँचवें टेस्ट मैच के आखिरी दिन भारत को 118 रनों से हराकर पाँच मैचों की टेस्ट श्रृंखला चार एक से जीत ली है। और प्लेयर ऑफ द मैच जो है एलिस्टर कुक और player of the series Sam Curran और विराट कोहली को चुना गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना player of the match Alastair Cook और player of the series Sam Curran और विराट कोहली को। ठीक है, सैम कुरान और विराट कोहली को। तो भारत इंग्लैंड टेस्ट सीरीज 2018 में किसे मैन ऑफ द सीरीज घोषित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है 11 सितंबर 2018 को विश्व शूटिंग चैंपियनशिप के जूनियर इवेंट में स्कीट पदक जीतने वाले पहले भारतीय शूटर बनने का गौरव किसने हासिल किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुरनिहाल सिंह गारचा। आपको बता दें कि 19 वर्षीय गुरनिहाल सिंह गारचा आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप की जूनियर स्पर्धा में स्कीट पदक जीतने वाले पहले भारतीय शूटर बने हैं और उन्होंने दक्षिण कोरिया के चांगवन में चल रहे आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता। इसके अलावा दोस्तों बाद में उन्होंने टीम की स्कीट इवेंट में आनंदजीत सिंह नरूका और आयुष रुद्रजात्र के साथ मिलकर रजत पदक दिलाया है। ठीक है, तो 11 सितंबर 2018 को वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप के जूनियर इवेंट में स्कीट पदक जीतने वाले पहले भारतीय शूटर बनने का गौरव किसने हासिल कर लिया है? Option A Gurnihal Singh Garcha. Question number eighth है, भारत का पहला मिसाइल ट्रैकिंग जहाज निम्नलिखित में से कौन सा रक्षा उपक्रम बना रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option D Hindustan shipyard limited. ठीक है, आपको बता दें दोस्तों हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड अक्टूबर के पहले सप्ताह तक भारत के इस पहले मिसाइल ट्रैकिंग जहाज के समुद्री परीक्षण करने के लिए तैयार है और इस जहाज को राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के लिए बनाया जा रहा है। इसके अलावा एनटीआरओ तकनीकी खुफिया एजेंसी है और ये सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की देखरेख में काम करती है।
ठीक है, तो भारत का पहला मिसाइल ट्रैकिंग जहाज निम्नलिखित में से कौन सा रक्षा उपक्रम बना रहा है? ये बना रहा है हिंदुस्तान शिपयार्ड्स लिमिटेड। ठीक है, और तो केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में कितनी फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन यानी एफडीसी दवाओं पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी तीन सौ अट्ठाईस, थ्री ट्वेंटी एट। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने आमतौर पर प्रयोग में लाई जाने वाली तीन सौ अट्ठाईस दवाओं पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट्स के अनुसार लगातार कितने वर्ष बाद भी भुखमरी की समस्या में लगातार वृद्धि होने की बात कही गई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी तीन वर्ष। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि विश्व भर में भुखमरी की समस्या में लगातार तीसरे वर्ष भी जो तो वृद्धि हुई है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस ऑनलाइन गेम को लेकर सुरक्षा परामर्श जारी किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी मोमो चैलेंज। ठीक है, आपको बता दें कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने घातक ऑनलाइन गेम मोमो चैलेंज पर एक सलाह जारी की और इसके तहत बच्चों को सोशल मीडिया गतिविधि की निगरानी करने के लिए कहा है ताकि वे यह सुनिश्चित कर सकें कि मोमो चैलेंज गेम में शामिल तो नहीं है। तो केंद्र सरकार ने हाल ही में किस ऑनलाइन गेम को लेकर सुरक्षा परामर्श जारी किया है? मोमो चैलेंज। अगला क्वेश्चन है, रूस, चीन, मंगोलिया के सैनिकों ने साथ मिलकर किस नाम से विश्व का सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास शुरू किया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी वोस्तोक। आपको बता दें कि रूस, चीन और मंगोलिया के सैनिकों ने साथ मिलकर वोस्तोक 2018 नाम से विश्व का सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास शुरू किया है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों कल का उत्तर। भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी का संचालन कहाँ शुरू किया गया है? राइट आंसर था ऑप्शन ए बड़ोदरा गुजरात में। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। एच डी एफ सी लाइफ ने किससे एम डी और सी ओ के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखना है। ठीक है, सभी लोग लिखेंगे, लगभग बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, तो प्लीज़ सभी लोग कमेंट करेंगे। साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए तो वीडियो पसंद आए तो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।